Welcome to the wonderful world of economics Portal.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो Regression के हवाले से, ये समझ लें कि ये वीडियो अगर आप ध्यान से देख लें तो आपकी more than 60 to 70% problem solve हो जाएंगी। Regression आपकी समझ लें कि स्टैट के जितने भी क्वेश्चन हैं, जितने भी चैप्टर्स हैं, उनकी बेस है। और Regression MA Economics part 1 में अगर आप अच्छे से समझ लेते हैं तो आगे ये पार्ट 2 में इकोनोमेट्रिक्स सब्जेक्ट है, उसमें भी आपको काफी हेल्पफुल साबित होगा। और Regression ये समझ लें कि रीढ़ की हड्डी है पूरे स्टैट की आपकी बुक है, जितनी भी मल्टीपल Regression हो या सिंपल Regression हो, क्योंकि ये अगर आप अच्छे से समझ लेते हैं तो आपकी आगे ये पार्ट 2 में भी काफी आपको हेल्प आउट करेगी। इकोनोमेट्रिक्स सब्जेक्ट है, वो आपको उसी वक्त समझ में आएगा जब आपकी Regression में ग्रिप होगी। तो Regression में आमतौर पे होते क्या प्रॉब्लम है, Regression इक्वेशन एस्टिमेट कैसे की जाए, उसकी interpretation क्या हो, एक ये प्रॉब्लम होती है। दूसरा correlation क्या होता है, उसकी interpretation क्या है, coefficient of determination क्या है, उसकी interpretation क्या है, स्टैंडर्ड एरर ऑफ एस्टिमेट वो क्या होता है, उसकी interpretation क्या होगी। इसके अलावा total variation, तीन तरह की variation होती है, एक्सप्लेन्ड, अनएक्सप्लेन्ड और टोटल। Total variation ये दोनों को जमा करके आती है, एक्सप्लेन्ड variation और अनएक्सप्लेन्ड variation. इसके डिफरेंट फार्मूले क्या होते हैं, किस तरह से ये कैलकुलेट की जा सकती है, तो ये तमाम बातें आपको इस वन वीडियो में तमाम एक numerical एग्जांपल मेरे पास सोल्व लिखी पड़ी है, उसे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप ये गाइड कर दूंगा किस तरह से ये चीजें आई हैं। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखना, कोई एक पोर्शन भी आपने स्किप नहीं करना। तो स्टार्ट करते हैं जी आज की वीडियो। जी तो ये एग्जाम्पल है हमारे पास, एक सिंपल Regression का क्वेश्चन है। ये चैप्टर 13 है जी, लिन मार्शल की बुक से ये मैंने एग्जांपल ली है। आपके पास कोई भी एडिशन हो, 13 हो, 14, 17, 18, जो सा भी एडिशन है, आपके पास दो वेरिएबल हैं, एक फैमिली साइज है, दूसरा अमाउंट स्पेंट ऑन रिक्रिएशन। अब जाहिर बात है फैमिली साइज जितना ज़्यादा होगा रिक्रिएशन पे अमाउंट उतनी ज़्यादा लगेगी। तो ये, ये वाला वेरिएबल ये डिपेंड कर रहा है फैमिली साइज के ऊपर। तो जो डिपेंडेंट होता है उसे वाई कहते हैं, जो इंडिपेंडेंट होता है उसे एक्स कहते हैं। एक्स की और वाई की वैल्यूज गिवन है हमारे पास। ठीक हो गया जी। अब वो हमसे पूछ क्या रहा है, क्या क्या बताना है हमने इसमें। सबसे पहला पार्ट है जी estimate amount spent by a family with size 2। Estimate amount आप विद साइज 2, सबसे पहले आपने और Regression इक्वेशन को एस्टिमेट करना है, और एस्टिमेट करने के बाद जो Regression इक्वेशन में एक्स होता है उसकी जगह 2 आपने पुट कर देना है। वो Regression इक्वेशन एस्टिमेट कैसे होती है अभी देख लेते हैं। बी पार्ट में है what is average increase in amount spent on Spend for a family member increase in size of family, average increase in amount spend for member increase in size of family. तो वो एवरेज इंक्रीज क्या होगा, इसे कैसे करना है ये भी अभी देख लेते हैं। तीसरे पार्ट में what type of relation exist between there, तो ये रिलेशन कौन सा एग्जिस्ट कर रहा है, स्ट्रॉन्ग है, वीक है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है, ये कैसे करेंगे ये भी देख लेते हैं। इसके अलावा डी पार्ट में है what type of information, what type of information we give from the coefficient of determination. Coefficient of determination किस तरह फाइंड होता है, इसकी interpretation क्या होती है ये देखेंगे। Total sum of square, एक तीन तरह के sum of square होते हैं, total sum of square, explained sum of square, unexplained sum of square. Explained को regression sum of square भी कहते हैं, अनएक्सप्लेन्ड को एरर sum of square भी कहते हैं। तो S S T, S S E, S S R कैसे होते हैं ये भी मैं सारा आपको बता दूंगा। इसमें सिर्फ एस एस टी का उसने पूछा हुआ है, लेकिन मैं रिमेनिंग दो भी आपको बता दूंगा। Prove that y minus y cap equal to zero, summation y minus y cap equal to zero होता है, ये आपने प्रूफ करना है। तो ये तमाम काम करने के लिए सबसे पहले आपने regression इक्वेशन एस्टिमेट करनी होती है। कहानी आपकी उधर से स्टार्ट होती है। Regression इक्वेशन एस्टिमेट करने के लिए बी सबसे पहले एस्टिमेट किया जाता है। तो regression इक्वेशन की आप वो इक्वेशन लिखेंगे सबसे पहले। ये जी regression इक्वेशन हमने बना ली, एक डिपेंडेंट एक इंडिपेंडेंट है, इसका मतलब है सिंपल regression का क्वेश्चन है, y equal to a plus b x. तो b सबसे पहले निकाला जाता है, n summation x y minus summation x summation y, n summation x square minus summation x whole square. और उसके बाद a का फार्मूला होता है y bar minus b x bar. तो इस तरह से b निकालने के लिए हमें सबसे पहले एक्स वाई का कॉलम चाहिए, एक्स स्क्वायर का कॉलम चाहिए, और ये कैसे बनते हैं अभी इधर बना लेते हैं हम। ये दो कॉलम हमारे पास मौजूद थे, एक्स और वाई। एक्स और वाई को मल्टीप्लाई किया, एक्स वाई का कॉलम बन गया। ठीक है जी, ये आपने एक्स वाई का कॉलम बना लेना है। ये थ्री को 99 से मल्टीप्लाई किया, ये आ गया। सिक्स को 104 से किया, ये आ गया। इन तमाम वैल्यूज़ को सम कर लेना, ये Summation एक्स वाई आ गया। वाई की तमाम वैल्यूज़ को सम करेंगे, ये Summation वाई आ जाएगा। एक्स की तमाम वैल्यूज़ को सम करेंगे, ये Summation एक्स आ जाएगा। ओके हो गया। इसके बाद अगला कॉलम एक्स स्क्वायर का हम बनाएंगे, क्योंकि बी के फार्मूले में हमें ये भी चाहिए। तो ये एक्स है, थ्री का स्क्वायर नाइन, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, इन तमाम वैल्यूज़ का स्क्वायर करते जाएं ये कॉलम बन जाएगा। इस तमाम वैल्यूज़ को जमा करेंगे, ये Summation एक्स स्क्वायर आ गया दो सौ सत्रह। वाई स्क्वायर भी बना लें, आगे हमें काम आएगा। तो वाई स्क्वायर भी हमने ये वाई की वैल्यूज़ है, इसका स्क्वायर लेते जाना है आपने। 99 का स्क्वायर लिया 9801। इसी तरह ये तमाम वैल्यूज़ आ गई, इन तमाम वैल्यूज़ को जमा किया, ये Summation वाई स्क्वायर आ गया। यहाँ तक ही हमें ए और बी चाहिए, तो ये हम बी निकालने के लिए इतनी इंफॉर्मेशन काफ़ी है। तो ये बी का फार्मूला था। इस बी के फार्मूले में आपने वैल्यूज़ पुट की, एन हमारे पास वो नंबर ऑफ वैल्यूज़ हैं टेन है, और Summation एक्स वाई ये हमने निकाला हुआ है, Summation एक्स ये है forty five, summation Y टेट्रा वन है, N ten summation x square दो सौ सत्रह निकाला है, समेशन एक्स होल स्क्वायर, ये जो समेशन एक्स था फोर्टी फाइव ये वाला इसका होल का स्क्वायर, इनको हमने सोल्व किया, इन दोनों को मल्टीप्लाई करें, इन दोनों को मल्टीप्लाई करें और ऊपर वाली दोनों वैल्यूज़ को माइनस कर दें, सोलह सौ पैंतीस आ गया। इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, इसका स्क्वायर माइनस किया तो एक सौ पैंतालीस आ गया। इन दोनों वैल्यूज़ को डिवाइड करेंगे, B eleven point two seven six B आ गया, बी निकल आया, उसके बाद ए निकालना होता है। ए का ये फार्मूला है जी, summation Y minus B summation X over N, या आप इसको लिख सकते हैं ए इक्वल है Y bar minus B X bar. तो ये समेशन वाई भी है हमारे पास, समेशन एक्स भी एन भी है, वैल्यूज पुट की हैं आपने, ए निकल आया बहुत ही आराम के साथ, वो निकल आया sixty point three five eight. A भी आ गया, बी भी आ गया, तो इक्वेशन आपकी एस्टिमेट हो गई है। ये इक्वेशन sixty point three five eight plus eleven point two seven six X. A part में वो कह रहा था कि फैमिली साइज टू, इस एक्स की जगह टू पुट कर दें तो ये आपका एस्टिमेट हो गया आंसर, वाई कैप निकल आया eighty two point nine one. A part का आपका आ गया आंसर। यहाँ तक कहानी मेरा ख्याल है क्लियर हो गई। अब आगे बी पार्ट इसका क्या था? बी पार्ट इसका था जी, what is the average increase in amount spent for a member increase in the size of family. तो एवरेज इंक्रीज कितना आएगा, ये असल में बी की interpretation पूछ रहा है। जो आपने regression इक्वेशन एस्टिमेट की है उसमें बी की वैल्यू निकली है हमारे पास 11.276, तो उस interpretation का मतलब क्या है वो पूछना चाह रहा है ये। तो उसके लिए आंसर ये है जी, The average rate of increase in amount spent on recreation is eleven point two seven six dollar for a member increase in family size. अगर एक मेंबर इंक्रीज होता है तो 11.276 का एक्सपेंडिचर्स का इजाफा होता है, उनको उतना फिर खर्चे ज़्यादा करने पड़ते हैं। तो ये एक एवरेज एस्टिमेट निकाल दिया उसने। तो असल में ये बी की interpretation है, ये जो बी की वैल्यू निकली है, एक्स का वाई के साथ रिलेशन इम्पैक्ट कितना आएगा वो ये बताएगा, ये वो पूछना चाह रहा था। ठीक है जी। अब सी पार्ट में वो पूछता है what type of relation exist, what type of relation exist between there. तो ये आपने कोरिलेशन से पता चलेगा कि रिलेशन आपका वीक है या स्ट्रॉन्ग है, नेगेटिव है या पॉजिटिव है। तो उसके लिए आपने कोरिलेशन का फार्मूला लगाना है, वो कैसे लगेगा? तो ये है जी what type of relation exist R, ये एक्स ऑन वाई हो या वाई ऑन एक्स हो, एक ही फार्मूला रहता है। तो coefficient of correlation N summation X Y minus summation X summation Y, B वाला ही है ऊपर से नीचे N summation X square minus summation X whole square, और साथ आपने, आप समझ लें कि यहाँ तक तो बी का ही फार्मूला है, साथ ये आपने मल्टीप्लाई करना है N summation Y square minus summation Y whole square, और नीचे वाले का स्क्वायर रूट ले लेना है, ये कोरिलेशन बन जाएगा। Coefficient of correlation, correlation बताता है हमें दो वेरिएबल्स के दरमियान रिलेशनशिप, और वो रिलेशनशिप फाइंड करने के लिए जो मेथड यूज़ करते हैं वो उसे कहते हैं coefficient of correlation.
तो ये इसके फार्मूले में समेशन वाई स्क्वायर आ रहा है। तो समेशन वाई स्क्वायर निकालने के लिए ही हमने वो पीछे वाई स्क्वायर का कॉलम एडवांस में बना लिया हुआ है, उसको जमा जब करेंगे वो समेशन वाई स्क्वायर आ जाएगा। इस फार्मूले में आपने वैल्यू सिर्फ पुट करनी है और वैल्यूज पुट करने के बाद सिंप्लीफाई आपने कर लेना है और ये आपका फाइनली आंसर निकल आया 0.589। याद रहे कोरिलेशन की वैल्यू हमेशा माइनस वन और प्लस वन के दरमियान होती है। Minus one minus sign indicate करेगा नेगेटिव रिलेशन को, प्लस साइन इंडिकेट करेगा पॉजिटिव रिलेशन को। तो ये यहाँ पे आंसर हमारा प्लस में आ रहा है, इसका मतलब है कि रिलेशनशिप पॉजिटिव है। अब जितना आंसर ज़ीरो के करीब होगा वो वीक रिलेशन को इंडिकेट करेगा, वन के करीब होगा वो स्ट्रॉन्ग को इंडिकेट करेगा। तो ये 58% आंसर है इसका 0.589, तो ये वन के ज़्यादा करीब जा रहा है, ठीक है, ज़ीरो के करीब नहीं है। इस वजह से हम इसकी interpretation लिखेंगे there is direct relation, positive relation को डायरेक्ट रिलेशनशिप भी कहते हैं। अब ये स्ट्रॉन्ग इतना ज़्यादा रिलेशनशिप तो नहीं है क्योंकि ये वैल्यू से पता चल रहा है कि ये मॉडरेट पॉजिटिव रिलेशनशिप है, क्योंकि 0.7 या इससे ऊपर आंसर हो तो उसे हम स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव रिलेशन कंसीडर करते हैं। तो ये 0.58 है, इस वजह से हम इसे कह सकते हैं कि ये मॉडरेट डायरेक्ट रिलेशनशिप है जी between family size and amount spent on recreation. तो ये सी पार्ट का आंसर आ गया, ठीक है जी। डी पार्ट क्या था जी हमारे पास? डी पार्ट था जी what type of information we gain from coefficient of determination. Coefficient of determination बताएं वो क्या कैसे फाइंड होता है। सिंपली आपने जो आर निकाला है उसका ले लें स्क्वायर, तो ये आर जो आपने निकाला है 0.589, तो इसका स्क्वायर ले लें, ये आ गया 0.347, तो coefficient of determination निकल आया। याद रहे coefficient of determination की वैल्यू हमेशा ज़ीरो से वन के दरमियान होती है, ज़ीरो से छोटी नहीं हो सकती, नेगेटिव नहीं हो सकती, क्योंकि ज़ाहिर बात है ये स्क्वायर है। अगर आर का आंसर नेगेटिव भी आ रहा है तो स्क्वायर पॉजिटिव हो जाता है, स्क्वायर करेंगे तो वो नेगेटिव का साइन ख़त्म कर देता है। तो ये माइनस वन और वन के दरमियान अगर रहेगा आंसर तो इसका मतलब है डेफिनेटली ये ज़ीरो और वन के दरमियान रहेगा आंसर। तो ये देख लें ज़ीरो और वन के दरमियान ही है 0.347। अब यहाँ पे भी आंसर जितना वन के करीब होगा मॉडल हम कहेंगे उतना अच्छा है, जितना ज़ीरो के करीब होगा हम कहेंगे मॉडल उतना वीक है या पुअर है, क्योंकि वो कम वेरिएशन को एक्सप्लेन करेगा। वन के करीब होगा वो ज़्यादा वेरिएशन को एक्सप्लेन करेगा। ये सिर्फ 34% वेरिएशन को एक्सप्लेन कर रहा है, 34.7% को, ठीक है जी। तो ये मॉडल हम कंसीडर करेंगे वीक ही है, इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। तो यहाँ पे interpretation इसकी लिखी नहीं हुई, लेकिन ये आपको मैं ज़ुबानी बता रहा हूँ, ये लिख लें इसकी interpretation में आप कि this is a Weak model because the model only explain 34.7% variation inside the model which is due to independent variable. ये देखें एक्चुअल लाइन फ़र्ज़ की वाई की हमारे पास ये है, एस्टिमेटेड लाइन वो फ़र्ज़ कर लेते हैं ये है, ये हमारी एस्टिमेटेड लाइन है। तो एक्चुअल लाइन और एस्टिमेटेड लाइन के दरमियान डिफरेंस ज़्यादा है, ज़्यादा डिफरेंस होगा, इसे कहेंगे कि वीक रिलेशनशिप है। ये मॉडल पुअर है, इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। आर स्क्वायर का आंसर जितना ज़ीरो के करीब होगा, इन दोनों लाइनों के दरमियान डिफरेंस उतना ज़्यादा होता जाएगा। जितना आंसर आर स्क्वायर का वन के करीब होगा तो वाई कैप का आंसर इस लाइन के उतना ही करीब होता जाएगा। ठीक है जी, हो सकता है कि वाई कैप ये बन जाए उस केस में जिस वक्त आर स्क्वायर का आंसर वन के करीब हो। अगर एग्जैक्ट वन आंसर आ गया फिर तो वाई कैप भी आपका इस वाई वाली लाइन पे ही है, दोनों एक ही लाइन पे एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो उन्नीस बीस का फ़र्क तो आता ही है, बिल्कुल सेम लाइन नहीं होती। तो आंसर वन के करीब हो वो अच्छा है, जितना ज़ीरो के करीब होगा ये आपकी एस्टिमेटेड लाइन उतनी दूर होती जाएगी। ठीक हो गया जी। उसके बाद जी ई पार्ट में वो कह रहा है कि total sum of square बताएं। Total sum of square, इसे total variation भी कहते हैं। इसका ये फार्मूला लिखा हुआ है जी, total sum of square equal है एस एस टी, वो summation Y square minus summation Y whole square over N. तो total sum of square को summation Y minus Y bar square ये भी कहते हैं। और नीचे जो लिखा हुआ है S S R regression sum of square जो कि एक्सप्लेन्ड variation है उसे जमा कर दें, S S E error sum of square जो कि अनएक्सप्लेन्ड variation है, इन दोनों variation को जमा करें तो total variation बनती है। लास्ट पार्ट में है y minus y cap, summation y minus y cap equal to zero है, ये प्रूव करना है आपने। तो ये प्रूव करने के लिए वाई कैप का एक कॉलम बनाना है आपने। वाई कैप का कॉलम कैसे बनेगा, ये वाई कैप की इक्वेशन है a plus b x, a और बी आपने निकाला हुआ है, ये ए है sixty point three five eight plus B ये है, एक्स, ये एक्स का कॉलम है, एक्स की जगह थ्री पुट करें ये पहली वैल्यू आ जाएगी, एक्स की जगह सिक्स पुट करें दूसरी वैल्यू आ जाएगी, फाइव पुट करें तीसरी वैल्यू, ये वाई कैप का कॉलम बन जाएगा। वाई कैप का जिस वक्त कॉलम आ गया तो वाई माइनस वाई कैप ये आपने निकाल लेना है, इसे एरर कहते हैं, जो अभी आपको मैंने ये डायग्राम से भी दिखाया था कि एक एक्चुअल लाइन है एक एस्टिमेटेड लाइन है, उनके दरमियान डिफरेंस ये एरर ही होता है असल में। तो वाई माइनस वाई कैप करते जाएं, ये वाई का कॉलम है 99 में से 94.186, ये माइनस किया 4.814 आ गया। इन तमाम वैल्यूज़ को, कुछ वैल्यूज़ प्लस में आएंगी कुछ माइनस में आएंगी, इन तमाम वैल्यूज़ को जमा करें तो summation y minus y cap आएगा जो कि इक्वल टू ज़ीरो है। अभी ये मैंने डायग्राम से भी आपको दिखाया, ये देखें कि ये अगर आपका ये अगर आपका एस्टिमेटेड लाइन है और ये आपकी एक्चुअल लाइन है, ये देखें इस मिड पॉइंट से, जिसे मैं ई कह रहा हूँ, मिड पॉइंट के आगे चले जाएं तो आपकी एस्टिमेटेड लाइन इसके नीचे है और इस मिड पॉइंट के पीछे चले जाएं तो एस्टिमेटेड लाइन इसके ऊपर है। कुछ वेरिएशन आपकी प्लस में है, कुछ वेरिएशन माइनस में है। इन दोनों तरह की वेरिएशन को जमा करेंगे तो ओवरऑल आंसर इसका ज़ीरो बन जाता है।
माइक्रो economics मॉडल ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ। ਬਰਾਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਸੀਂ ਪਿਆਰ ਕਰੋ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਐਂਡ ਲਾਈਕ ਕਰੋ।